नमस्कार, मैं गौरी आप सभी का स्वागत करती हूं। आप सभी देख रहे हैं CNEWS BHARAT. उत्तर प्रदेश की योगी सरकार समाज के हर तबके का ध्यान रखने के साथ साथ पशुओं की व्यवस्थाओं को लेकर भी सजग है। और अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश के पशुधन और दुग्ध विकास मंत्री धर्मपाल सिंह की, तो वो हमेशा सक्रियता के साथ अपनी जिम्मेदारी को निभाते हैं। आने वाले बरसात के मौसम में जानवरों को बीमारी ना हो और उनके इलाज और रोकथाम को देखते हुए उत्तर प्रदेश के पशुधन और दुग्ध विकास मंत्री धर्मपाल सिंह ने आज यहां पशुपालन निदेशालय में आयोजित एक कार्यक्रम में प्रदेश में संचालित बहुउद्देशीय सचल पशु चिकित्सा सेवाएं राज्य योजना के तहत पांच नवीन वातानुकूलित वाहनों को हरी झंडी दिखाकर विभाग को समर्पित किया। इस मौके पर उन्होंने उत्तर प्रदेश पशुजन्य उत्पाद 2023 पुस्तिका का विमोचन भी किया। उन्होंने कहा कि पशुधन की सुरक्षा और संवर्धन का कार्य बहुत आवश्यक है। पशुपालकों को पशुधन के लिए आवश्यक सभी सहायता ससमय उपलब्ध कराई जानी चाहिए। पशुधन मंत्री धर्मपाल सिंह ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि विभाग को समर्पित नवीन पांच बहुउद्देशीय सचल चिकित्सा वाहनों से क्षेत्रीय स्तर पर संचालित विभिन्न योजनाओं जैसे पशु टीकाकरण, कृत्रिम गर्भाधान, कुक्कुट पालन, लघु पशु विकास, पशुधन बीमा, मोबाइल वेटनरी इकाइयों के साथ साथ निराश्रित गौवंश संरक्षण कार्यक्रम का सघन अनुश्रवण किया जा सकेगा। पशुपालकों को आर्थिक रूप से सक्षम बनाने हेतु संचालित कार्यक्रम जैसे बकरी पालन, भेड़ पालन, कुक्कुट पालन इत्यादि की निगरानी की जा सकेगी। इस मौके पर हमारे सहयोगी गौरव श्रीवास्तव ने पशुधन मंत्री धर्मपाल सिंह से खास बातचीत की, देखिए।
राजधानी लखनऊ में पशुओं की व्यवस्था को देखते हुए, उनको बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्था को देखते हुए यहाँ पर पशुधन विभाग द्वारा बहुउद्देशीय सचल पशु चिकित्सा योजना की शुरुआत की गई। इस मौके पर हमारे साथ मौजूद हैं पशुधन मंत्री धर्मपाल सिंह जी। जानेंगे क्या योजना है और इसके तहत क्या लाभ मिलने जा रहे हैं हमारे प्रदेश के पशुओं को।
देखिए, पशुओं का स्वास्थ्य बेहतर हो, इसके लिए बहुउद्देशीय सचल योजना को आज गाड़ियों को भेजने का काम किया गया है। वैसे भी bharat सरकार ने पहले हम लोगों को गाड़ियाँ उत्तर प्रदेश को दिए। उन्नीस सौ बासठ नंबर कोई पशुपालक डायल करेगा तो एक घंटे के अंदर उस मोबाइल वैन है जिसमें एक डॉक्टर, एक कंपाउंडर दवाओं सहित पहुंचने का काम करेगा। वैसे भी अभी हमने आगे बरसात में संक्रामक रोगों को रोकने के लिए दवाएं जिलों पर उपलब्ध करा दी हैं। लंपी स्किन डिजीज जैसा रोग भयंकर, उसको भी हम टीके वगैरह सब उपलब्ध करा चुके हैं, क्योंकि योगी सरकार की प्राथमिकता है कि पशुओं का स्वास्थ्य बेहतर हो। हम देश में उत्तर प्रदेश दूध में नंबर वन है। दूध में नंबर इसलिए नंबर वन है कि हमारे पशुओं का स्वास्थ्य अन्य प्रदेशों से बेहतर है। पशुओं के स्वास्थ्य में कोई कमी ना रहे, कोई खामी नहीं आवे, तो उसके लिए उचित चारे का प्रबंध करना, उनके रहने का प्रबंध करना, और दवाओं का भी उत्तम प्रबंध करना, संचारी रोगों से बचाव के लिए दवाओं की व्यवस्था कर दी गई है।
आप समय पर सक्रिय रहते हो, हमेशा निरीक्षण करते रहते हो, तब भी देखा जाता है तमाम खबरें आती हैं गौशालाओं से पशुओं को लेकर, इसके लिए कोई निरीक्षण प्रणाली बनाई जाएगी गौशालाओं में जिसमें समय समय पर समीक्षा होती रहे और आपकी सक्रियता का यहाँ पर लाभ भी मिलता रहे?
से आपने सवाल बहुत अच्छा किया है। अभी अमरोहा में भी मैंने जिलाधिकारी को कहा है कि एक महीने में आप जिला स्तर पर किसी न किसी एक सिस्टम बना के गौशालाओं का निरीक्षण करते रहिए। और आज भी हम अपने पदाधिकारियों के साथ यहाँ निदेशालय में बैठे हैं, इस पर हम चर्चा करके कार्रवाई करेंगे।
आगे क्या मान सकते हैं और कौन कौन सी योजनाएं यहाँ पर लाई जा सकती है, क्योंकि आप लगातार सक्रिय रहते हैं। यहाँ पर भी पांच वाहनों को यहाँ पर आपने हरी झंडी दिखाई है, और क्या मान के चलें उत्तर प्रदेश में आप क्या लाभ करने वाले हैं?
देखिए, सचल दल निरंतर सक्रिय है। भारत सरकार भी इसके लिए चिंतित है, हमें गाड़ियां उपलब्ध कराई हैं और भी आवश्यकता पड़ेगी तो भारत सरकार से मांग पत्र भेजकर लेने का काम करेंगे। योगी सरकार में भी कोई कमी कमी नहीं है। अभी ये पांच गाड़ियां दी हैं और ज़रूरत पड़ेगी तो उन्हें ले लेंगे। धन्यवाद।
ये थे हमारे साथ पशुधन मंत्री धर्मपाल सिंह। उनका कहना है सरकार बेहतर काम कर रही है और पशुओं की सुरक्षा को लेकर, उनकी चिकित्सा को लेकर तमाम तरह के बड़े-बड़े कदम उठाए जा रहे हैं। आने वाले समय में भी तमाम तरह की गतिविधियां रहेंगी जो पशुओं के लिए व्यवस्थित करने से उनके लाभ पहुंचाने के काम करेंगे। कैमरा पर्सन दीपक के साथ गौरव श्रीवास्तव, CNEWS Bharat, लखनऊ।
इस रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.